Ritu Jaiswal की बात करते हैं। जी हाँ, Ritu Jaiswal जो RJD की तेज तरार प्रवक्ता हैं, वो बीमार पड़ गई हैं और आईसीयू में भर्ती हैं। आपको पूरी खबर बताते हैं। दरअसल उन्होंने ये जानकारी भी साझा की है, वो भी बताते हैं कि क्या कुछ मामला है। राजद प्रवक्ता जो है Ritu Jaiswal, उनकी हालत बिगड़ गई है। अचानक सांस लेने में तकलीफ होने के बाद उन्हें PATNA के पारस हॉस्पिटल के आईसीयू में एडमिट कराया गया है। आपको बताएं कि चर्चित रही हैं मुखिया के तौर पर और RJD के कैंडिडेट के तौर पर उन्होंने चुनाव लड़ा था, लेकिन महज चंद वोटों से वो हार गई थी और विधायक बनने से रह गई थी। लेकिन अब वो मुखिया नहीं है और अब उनके पति मुखिया का कम, की कमान संभाल रहे हैं। तो आपको बताएं कि जो Ritu Jaiswal की तबीयत अचानक बिगड़ गई, सांस लेने में उन्हें तकलीफ होने लगी और चेहरे पर काफ़ी सूजन हो गया है और उनकी आंख तक बंद हो गई है सूजन की वजह से। आपको ये आनन फानन में फिर उन्हें शनिवार को पारस हॉस्पिटल के आईसीयू में एडमिट कराया गया। तो ये जानकारी भी साझा की है खुद Ritu Jaiswal के ए, सोशल मीडिया अकाउंट से साझा की गई है जानकारी। उन्होंने जो कुछ लिखा है, वो जो जानकारी दी गई है उनके अकाउंट से, क्या कुछ लिखा गया है हम आपको दिखा रहे हैं। तस्वीरें भी साझा की गई हैं, उसमें लिखा गया है कि Ritu Jaiswal जी को पीपीडी एलर्जी के कारण एक गंभीर जो एलर्जी प्रक्रिया है उसकी वजह से उनका सामना करना पड़ रहा है। अभी PATNA के पारस हॉस्पिटल के आईसीयू में भर्ती हैं और जल्द है, आशा है कि जल्द वो स्वस्थ होकर आपके बीच लौटेंगी। तो उनके सोशल मीडिया अकाउंट से ये जानकारी दी गई है और तस्वीर भी साझा की गई है। तो आपको पूरी खबर बताएं कि Ritu Jaiswal को अचानक चेहरे पर सूजन हो गया और सूजन इतना बढ़ गया कि उनकी आंख बंद हो गई। उसके बाद जब समस्या काफ़ी बढ़ी तो परिजन उन्हें आनन फानन में हॉस्पिटल लेकर गए और उसके बाद उन्हें आईसीयू में एडमिट किया गया है। एक्सपर्ट डॉक्टरों की टीम जो है उनकी जांच कर रही है और मीकू जीरो नाइन बेड पर जो है उनका इलाज किया जा रहा है। आपको बताएं कि डॉक्टरों के ऑब्जर्वेशन में है। PATNA के पारस हॉस्पिटल के डॉक्टरों का कहना है कि उन्हें ऑब्जर्वेशन में रखा गया है, इलाज किया जा रहा है। वह इमरजेंसी में आई हैं और उन्हें आईसीयू में भर्ती किया गया है। अब आगे स्थिति जैसी होगी उन्हें संबंधित विभाग में शिफ्ट किया जाएगा। डॉक्टरों ने बीमारी को लेकर फिलहाल कुछ नहीं बताया है, लेकिन जैसा कि बताया जा रहा है पीपीडी एलर्जी की वजह से ये शरीर पर सूजन और सांस लेने में तकलीफ की होने की समस्या हुई है। तो आपको बताएं कि जो Ritu Jaiswal जो सिंहवासिनी पंचायत की मुखिया रही हैं और अब इनके पति जो भारतीय प्रशासनिक सेवा के पूर्व अधिकारी हैं अरुण कुमार, वो मुखिया बने हैं। Ritu राजद की फिलहाल प्रवक्ता हैं और तेज तरार प्रवक्ता के तौर पर वो अक्सर कमान संभालती दिख रही हैं। तो इस वक्त Ritu की तबीयत खराब हो गई है और तबीयत ज़्यादा खराब होने की वजह से उन्हें PATNA में आईसीयू में एडमिट कराया गया है। तो हम उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना करते हैं और फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए, तमाम खबरों से आपको अपडेट करते रहेंगे। धन्यवाद।
Ganatantra News की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधा नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को ऑन करें।